Hello everyone, welcome back to my YouTube channel SAINI LEARNING CLASSES। मैं हूं आपके एजुकेटर नेहा सैनी। तो आज मैं आपको सिखाने वाली हूं एसेप्टिक ट्रांसफ़र। इसमें आज हम सीखेंगे कि अगर आपको किसी ट्यूब के अंदर कोई कल्चर को इनोकुलेट करना है, ठीक है, तो हम किस तरह से विदाउट कंटामिनेशन उसको करेंगे, यानी कि बिना कंटामिनेशन के एसेप्टिक ट्रांसफ़र हम किस तरह से करेंगे। एसेप्टिक का मतलब ही क्या होता है, बिना किसी कंटामिनेशन के आप क्या कर रहे हो, इनोकुलेट कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे हम कल्चर इनोकुलेट करने की बात कर रहे हैं। तो देखो, सबसे पहले आपको क्या चाहिए होता है कल्चर इनोकुलेट करने के लिए? सबसे पहले तो आपको कल्चर ही चाहिए, ठीक है। दूसरा लेमिनार एयर फ्लो चाहिए, तीसरा उसमें बंसन बर्नर होना चाहिए, चौथा लूप, ठीक है, पांचवा सैनिटाइज़र, यानी कि आपके हाथ भी सैनिटाइज होने चाहिए, ठीक है। ये बेसिक रिक्वायरमेंट है, ये तो होनी ही चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपको जिस ट्यूब में इनोकुलेट करना है वो ट्यूब होनी चाहिए, उसके ऊपर या तो कैप होगी या फिर आपका कॉटन प्लग होगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, अपने हैंड्स को सैनिटाइज करेंगे। लूप को क्या करेंगे, जो आपने बंसन बर्नर में फ्लेम जलाई है उस लूप से क्या करेंगे, उसको पूरा प्रॉपरली आप इसको क्या करेंगे, हीट करेंगे, ठीक है। यानी कि इस लूप को क्या करेंगे, flame the loop and sterilize it, इसको हम क्या करेंगे, स्टेरिलाइज करेंगे। फिर उसके बाद जो ट्यूब है, ठीक है, ट्यूब है उसमें से या तो कॉटन, जो कॉटन प्लग अगर आपने लगा रखा है तो उसको रिमूव करेंगे, कैप लगा रखी है तो वो रिमूव करेंगे। फिर उसके बाद उस ट्यूब को भी क्या करना है, आपको स्टेरिलाइज करना है, जो उसके टिप है उसको क्या करना है, स्टेरिलाइज करना है, ठीक है। फिर only sterilize loop portion of loop enter the tube, ठीक है। जो स्टेरिलाइज, अ, पोर्शन है लूप का वही आप क्या करेंगे, इस कल्चर ट्यूब के अंदर एंटर करेंगे। फिर हम क्या करेंगे, इस ट्यूब को दोबारा से रिफ्लेम करेंगे और ट्यूब को पैक करके रख देंगे, ठीक है। अब उसके बाद जो आपने यहाँ से जो कल्चर लिया है, ठीक है, ये जो कल्चर लिया है, अब इसको आप क्या कर सकते हैं, दूसरी, दूसरी जो ट्यूब है उस ट्यूब में, ये जो ट्यूब है, ठीक है, इस ट्यूब में क्या होगा, यहाँ पे कॉटन प्लग होगा, ठीक है। ट्यूब अच्छी सी बना देती हूँ, लो, ठीक है। ये ट्यूब है, इस पे यहाँ पे क्या होगा, ये कॉटन प्लग होगा, ठीक है, या फिर ये कैप होगी, ओके। तो आप क्या करेंगे, इस कॉटन प्लग को रिमूव करेंगे और इनोकुलेशन लूप से इसको इनोकुलेट कर देंगे, ठीक है। या फिर ये प्लेट है, इस प्लेट पे आप क्या कर देंगे, इसको स्ट्रीक कर देंगे, ठीक है। ये जो प्लेट है इस पे क्या करेंगे, जो आपके हाथ में लूप है उससे हम क्या कर देंगे, स्ट्रीकिंग कर देंगे इस तरह से। फर्स्ट टाइम आपने स्ट्रीक किया, फिर इसको क्या किया आपने, स्टेराइल किया, फिर सेकंड टाइम स्ट्रीक किया, फिर स्टेराइल किया, फिर इसी तरह से थर्ड टाइम आप इसको स्ट्रीक करेंगे, फिर से क्या करेंगे, इस, इसको स्टेराइल करेंगे, और फिर फोर्थ टाइम में आप क्या करने वाले हैं, तो आपको यहाँ पे क्या मिलेंगी, आइसोलेटेड कॉलोनीज़ मिलेंगी, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या मिलनी शुरू हो जाएंगी, आइसोलेटेड कॉलोनीज़ मिलनी शुरू हो जाएंगी। फिर इन कॉलोनी में से आप एक कॉलोनी पिक करेंगे, फिर इस एक कॉलोनी को आप क्या करेंगे, इसकी ग्राम स्टेनिंग करेंगे। पहले तो इस कॉलोनी का आप क्या कराएंगे, प्योर कल्चर बनाएंगे, ठीक है। इसी तरह से आप इसका क्या करेंगे, प्योर कल्चर बना के रख लेंगे। फिर इस प्योर कल्चर को ग्राम स्टेनिंग में देखेंगे कि ये जो कल्चर है वो क्या है, आपका प्योर है या नहीं है। अगर ये प्योर है तो आप इसकी रेप्लिकास बना करके रख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या कर सक क्या करते हैं, एसेप्टिक ट्रांसफ़र करते हैं। अगर आपको कोई भी कल्चर को इनोकुलेट करना है या फिर एक कल्चर को दूसरे ट्यूब में ट्रांसफ़र करना है या फिर आपको प्लेट पर आप क्या करनी है, स्ट्रीकिंग करनी है, ठीक है। So that's all for today. हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में।